नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Harshit Dwivedi फ्रेंड्स, और आज के वीडियो में बात करूंगा आपसे components of biosphere के बारे में। देखिए, अगर आप biosphere के कंपोनेंट्स की बात करेंगे तो तीन चीज़ों का नाम आपके सामने आता है। एक तो होता है Atmosphere, एक होता है Lithosphere, एक होता है Hydrosphere. Atmosphere मतलब जो गैसेस, हवा वगैरह हमारे Environment में है। Lithosphere मतलब, Lithosphere को मैं आपको इससे पहले की वीडियोस में बता चुका हूँ, जो अपर क्रस्ट होता है, जो कि अपर पार्ट ऑफ एस्थेनोस्फीयर तक जाता है, अपर क्रस्ट, लोअर क्रस्ट और अपर पार्ट ऑफ एस्थेनोस्फीयर। और Hydrosphere मतलब पानी का जितना भी पार्ट है हमारे अर्थ पे। तो इन तीनों को मिला के क्या बनता है? Biosphere, और खासकर वो एलिमेंट जहाँ पे थोड़ी सी लाइफ है। अब थोड़ा सा इसके अंदर घुसने की कोशिश करेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये पूरी हवा है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं आप Atmosphere. फिर ये आपका land है ऊपर का पार्ट, तो इसको आप बोलोगे Lithosphere. और ये आपका पानी, पानी वाला पार्ट को आप बोलोगे Hydrosphere. तो जहां पे इन तीनों का क्रॉस सेक्शन आपस में मिलता है ना, जैसे ये पूरा गोला दिखा रखा है, इस गोले में लाइफ थ्राइव करती है। क्योंकि इंसान को रहने के लिए तीनों चीजें चाहिए। जमीन चाहिए तो जमीन उसको कौन देगा? Lithosphere देगा। उसको अपने रहने के लिए पानी चाहिए, डेली वर्क्स के लिए पानी चाहिए, पानी कहाँ से मिलेगा? Hydrosphere से। और उसको हवा चाहिए जिंदा रहने के लिए, ऑक्सीजन तो सूंघेगा ना, उसके बिना कैसे जिंदा रहेगा, तो उसको चाहिए Atmosphere, ठीक है। Atmosphere सिर्फ ऑक्सीजन के लिए नहीं, ग्रीन हाउस गैसेस से हमको बचाता है, अल्ट्रावायलेट रेस, बहुत सारी चीजें हैं फ्रेंड्स उसमें। तो इन तीनों के interaction से एक इंडिविजुअल अपनी लाइफ को डिराइव करता है इस अर्थ पे। तो इन तीनों के interaction से जो वो माहौल बनता है जिससे वो इंडिविजुअल यहाँ पे अपनी जिंदगी जी रहा है, उसको आप क्या बोलोगे? उसको आप बोलोगे Biosphere, ठीक है। अब इस Biosphere की थोड़ी सी हिस्ट्री देख लेते हैं। इस टर्म को किसने कॉइन किया था? तो एक जियोलॉजिस्ट थे एडवर्ड स्विस नाम के, 1875 में उन्होंने इस टर्म को ईजाद किया था। और इन्होंने बोला था कि ये वो जगह है अर्थ की सरफेस पे जहां लाइफ थ्राइव करती है, जहां लाइफ है। और Biosphere को हम लोग ecosphere भी बोलते हैं, क्योंकि इसको आप दुनिया भर के सारे इकोसिस्टम्स का सम एडिशन मान सकते हैं। इसको zone of life भी कहा जाता है अर्थ पे। और एक क्लोज सिस्टम है ये, इसमें आपकी जो सोलर रेडिएशंस आती हैं, जो कॉस्मिक रेडिएशंस आती हैं, जो अर्थ के इंटीरियर से हीट आती है। अब interior heat of the earth के बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, तो उसके लिए थोड़ा सा पेशेंस रखिए। तो वो सब इस Biosphere में इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है। रीजन बीइंग, Biosphere का एक बेसिक आप प्रीमाइस समझ लीजिए कि लाइफ होनी चाहिए वहां पे। थोड़ा इसमें और जाते हैं, इसकी अगर आप जनरल बायोफिजियोलॉजिकल डेफिनेशन देखेंगे जो कि आपकी विकिपीडिया पे लिखी हुई है, तो लिखा है कि biosphere is the global ecological system integrating all living beings and their relationships, including their interactions with the elements of lithosphere, geosphere, hydrosphere, atmosphere. अब देखिए, lithosphere, hydrosphere, atmosphere की तो मैंने बात कर ली, ये नया वर्ड geosphere कहां से आ गया? तो geosphere से कंफ्यूज मत होइएगा फ्रेंड, geosphere को और lithosphere को ये इंटरचेंज करके यूज करते हैं। अब देखिए, geosphere को मॉडर्न टेक्स्ट और अर्थ साइंस सिस्टम में क्या बोलते हैं? ये solid part of the earth को आपका geosphere बोला जाता है।
और कभी-कभी पूरी दुनिया को डिस्क्राइब करने में, हमारे फिजिकल फीचर्स को डिस्क्राइब करने में Atmosphere, Hydrosphere, Biosphere के साथ हम लोग geosphere भी यूज करते हैं। अब सवाल ये आता है कि geosphere में आता क्या-क्या है, तो geosphere में हमारे अर्थ के सारे सॉलिड पार्ट्स आते हैं। और geosphere का यूज हमारा जो मैग्नेटोस्फीयर के साथ जो हमारे अर्थ के फिजिकल फीचर्स का जो interaction है, जो Atmosphere का interaction है, उसको डिस्क्राइब करने के लिए भी कभी-कभी geosphere को यूज किया जाता है। मैग्नेटोस्फीयर क्या होता है फ्रेंड्स? देखिए मैग्नेटोस्फीयर हमारे अर्थ के अराउंड जो स्पेस है उस स्पेस को बोलते हैं जहां पे अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड डोमिनेंट है। देखिए अर्थ का एक मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस निकल रही है नॉर्थ पोल से, साउथ पोल से वो एंट्री मार रही है, ठीक है। तो उस हिसाब से अर्थ के चारों तरफ स्पेस में बहुत सारे डिस्टेंस तक एक मैग्नेटोस्फीयर डेवलप होता है, क्योंकि वहां पे अर्थ का मैग्नेटिक फोर्स डोमिनेंट है, तो उस एरिया को आप मैग्नेटोस्फीयर बोलते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया Lithosphere को geosphere को इंटरचेंजली यूज करते हैं फ्रेंड्स। और याद रखिएगा आपका कि Lithosphere और geosphere में बहुत फर्क है, क्योंकि geosphere में आपकी वो लेयर्स भी आ जाती हैं फ्रेंड्स जो ओशन बेसिन में आती है, यानी ओशन बेसिन को भी आपका geosphere में इंक्लूड किया जाता है। अब लिक्विड कोर तक को जो हमारे अर्थ के अंदर उसको तक को आप geosphere में इंक्लूड करते हो। और ओशन बेसिन आप समझ रहे हो ना फ्रेंड्स, जैसे कि आप जो हमारे समुंदर भरे हुए हैं, तो समुंदर भरे तो नीचे जाके गहराई में तो लैंड ही है ना, उसी के ऊपर समुंदर थ्राइव कर रहे हैं। तो अगर आप पूरा समुंदर हटा दो तो नीचे जो खड्डा बनेगा ना, ठीक है, तो उस खड्डे को आप ओशन बेसिन बोलोगे। तो ओशन बेसिन भी geosphere में आता है। तो कुल मिला के आप ये समझिए कि जब भी आपके सामने बात आएगी Biosphere की, तो आप geosphere से कंफ्यूज मत होइएगा, उसको साइड हटा दीजिए। तीन चीजें याद रखिए, Lithosphere, Atmosphere और hydrosphere. अब जो थोड़े बहुत आपके डाउट्स हैं वो इस दिमाग इस स्लाइड में कंप्लीट हो जाएंगे। कहा जाता है कि Biosphere नॉर्थ पोल और साउथ पोल के एक्सट्रीम्स पे नहीं होता है, क्योंकि वहां पे लाइफ बहुत कम है या है ही नहीं। फिर डीपेस्ट ओशंस में Biosphere नहीं है, हाईएस्ट माउंटेन्स में Biosphere नहीं है, क्योंकि वो कंडीशंस इतनी ज्यादा हॉस्टाइल है कि वहां पे लाइफ ही नहीं है। तो life is a characteristic feature of biosphere. अब कहा जाता है कि 8000 मीटर की ऊंचाई के ऊपर भी कुछ फंजी और बैक्टीरिया जिंदा रहते हैं, बट वो मेटाबॉलिकली इनएक्टिव है। तो जब वो मेटाबॉलिकली इनएक्टिव है तो वो डॉर्मेंट लाइफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और वो Biosphere नहीं है। तो आप इस बात को समझिए फ्रेंड्स, बिल्कुल माउंटेन की ऊंचाइयों में, बिल्कुल ओशन की गहराइयों में, और ये सब आपके geosphere के पार्ट हैं, क्योंकि geosphere रिप्रेजेंट करता है solid parts of the earth को, तब भी ये Biosphere में नहीं आएंगे। तो Biosphere में केवल Lithosphere आएगा, यानी जो upper part of the earth crust और एस्थेनोस्फीयर का अपर पार्ट तक, फिर आपका समुंदर आएगा, फिर आपका Atmosphere का वो एरिया आएगा, यानी वो इलाके इन जगहों में जहां पे आपको लाइफ देखने को मिलती है, बस वही आएंगे आपके Biosphere में। तो biosphere is an interaction of lithosphere, atmosphere and hydrosphere where life exist. इस बात को दिमाग में रखिएगा। तो I hope ये Biosphere आपको पसंद आ गया हो या समझ आ गया हो। तो इस तरीके का कुछ होगा ऐसा, जिसमें ये होगा आपका Atmosphere, ये Lithosphere, ये Hydrosphere. आई होप ये वीडियो आपको समझ में आ गई हो फ्रेंड्स, समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thank you friends, good bye.